HELLO DOSTO मेरा नाम है विकास और स्वागत है आप सभी का MAHARSHISTUDY में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा ट्वेल्थ का प्रश्नावली 5.1 का क्वेश्चन नंबर 11। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन हमारा दिया है एफ एक्स बराबर, ठीक है, और यहाँ पर कंडीशन दिया है कि x छोटा है इस दो से तथा बराबर है दो के। ठीक है, तो मतलब ये हुआ इसका कि जब x की वैल्यू छोटी रहेगी दो से तब हम एफ एक्स बराबर क्या इसको रखेंगे, तथा x के बराबर दो रहेगा तब भी हम एफ एक्स बराबर इसको रखेंगे। और हमारा सेकंड कंडीशन क्या है कि x का मान बड़ा है इस दो से, ठीक है, तब हम जब x का मान बड़ा होगा दो से तब हम एफ एक्स बराबर इस वैल्यू को रखेंगे। ठीक है, तो देखिए इसका नियम क्या होता है, इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, x बड़ा है दो से तथा x बराबर दो, और यहाँ पर ये है x बड़ा है दो से। ठीक है, तो इसमें इसको और इसको इन दोनों चिन्हों को छोड़ दिया जाता है और ये जो बराबर वाला है इस पर हम निकालते हैं सांतत्य। ठीक है, तो चलिए कर लेते हैं x बराबर दो पर। ठीक है, तो अब क्या लिखेंगे, x बराबर दो देखेंगे इसमें किसमें है, तो ये ऊपर वाले में है क्योंकि ये बराबर का चिन्ह है तो ऊपर वाले में है, तो ये वाला रखेंगे, एफ एक्स बराबर इसको रखेंगे, एफ एक्स बराबर में एक्स क्यूब माइनस थ्री। ठीक है, अब हम एक्स जहाँ जहाँ पे है वहाँ पर हम दो पुट करेंगे, एफ टू बराबर में दो की घात तीन और माइनस में तीन, दो दूना चार दूना आठ, तो एफ एक्स बराबर जो हमारा वैल्यू आएगा आठ माइनस तीन मतलब कि पाँच आएगा। ठीक है, अब इसका तो हमारा एफ एक्स निकल, अब एल एच एल निकालेंगे, एल एच एल बराबर लिखेंगे क्या, लिमिट और एक्स टेंस टू किस पर निकाल रहे हैं, एक्स बराबर दो पर, तो यहाँ लिखेंगे दो और एल एच एल है तो सर पे इसका लगाएंगे निगेटिव। अब देखिए अब इसको कैसे पढ़ेंगे, एक्स का मान छोटा है दो से, क्योंकि दो के सर पे माइनस लगा है तो कहेंगे कि एक्स का मान छोटा है, एक्स छोटा है इस दो से, तो इसमें देखिए एक्स कहाँ छोटा है, ये, क्योंकि खुला हुआ मुंह दो की तरफ है तो दो बड़ा हुआ, तो एक्स छोटा है इस दो से, तो इस मान को रखेंगे हम यहाँ पर, तो लिख देंगे एक्स क्यूब माइनस थ्री। अब इसको हल करेंगे, एक्स बराबर में टू माइनस एच, अब एक्स के स्थान पर एक्स बराबर दो, तो यहाँ पर रखेंगे दो बराबर में दो और माइनस एच, दो से दो कट जाएगा, एच बराबर में ये जीरो। ठीक है, अब देखिए इसका अगला स्टेप होता है लिमिट और एच टेंस टू अब जीरो पर, तो यहाँ पर हम क्या रखेंगे, ये वाला वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे क्योंकि यहाँ पर एफ एक्स का मान ही रखा जाता है, तो ये हो जाएगा एक्स क्यूब माइनस में थ्री। अब देखिए अब हम x के स्थान पर ये वाली x की वैल्यू ये वाला पुट करेंगे टू माइनस एच, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू माइनस एच का क्यूब और माइनस में थ्री। तो देखिए h का वैल्यू h बराबर जीरो, तो यहाँ पर हो जाएगा जीरो, दो में से जीरो घटेगा तो ये दो ही रह जाएगा। अब दो को हम तीन बार गुणा करेंगे, दो दूना चार दूना आठ, तो आठ माइनस तीन तो हो जाएगा पाँच। एल एच एल बराबर में पाँच, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अब हम आर एच एल निकालेंगे तो लिखेंगे आर एच एल बराबर में लिमिट एक्स टेंस टू दो पर, क्योंकि हम x बराबर दो पर निकाल रहे हैं, ठीक है। अब आर एच एल है तो सर पे इसके पॉजिटिव लगाएंगे, इसको पढ़ेंगे कि x की वैल्यू अधिक है दो से, मतलब कि x बड़ा है दो से। तो यहाँ पर देखिए x बड़ा है दो से, क्योंकि खुला हुआ मुंह x की तरफ है, तो एफ एक्स के स्थान पर ये वाला रखेंगे। तो यहाँ पर हम रखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस में वन। अब इसको हम हल करेंगे, x बराबर में टू प्लस एच, अब इसके स्थान पर हम रखेंगे दो, टू बराबर में टू प्लस एच, तो दो से दो कटा, एच बराबर में जीरो, ठीक है। अब देखिए अगला स्टेप होता है हमारा, लिखेंगे limit h tends to zero पर, ठीक है। तो अब ये वाला वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे, एफ एक्स की value x square plus one. अब एक्स की वैल्यू ये टू प्लस एच यहाँ पर एक्स के स्थान पर लिखेंगे तो हो जाएगा टू प्लस एच का स्क्वायर और प्लस में वन यहाँ पर दिया है, ये इतना हुआ आर एच एल बराबर, ठीक है। अब इसको देखिए एच के स्थान पर हम लिखेंगे जीरो, तो दो प्लस जीरो मतलब कि दो ही रह जाएगा, दो का स्क्वायर दो दूना चार और एक पाँच, तो आर एच एल बराबर में फाइव, ठीक है। तो आर एच एल बराबर में फाइव है और एल एच एल भी फाइव और एफ एक्स भी फाइव, तो लिखेंगे कि एफ एक्स बराबर में एल एच एल बराबर आर एच एल, ठीक है। तो फिर लिखेंगे कि अतः x बराबर दो पर फलन संतत है, ठीक है, और ये हमारा आंसर हो जाएगा। दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।